किन्हीं भी दो बिंदुओं के बीच की दूरी। पिछले उदाहरण में ऐसी परिस्थिति में किन्हीं दो बिंदुओं के बीच की दूरी ज्ञात की गई थी, जिसमें रेखा अंतराल ए बी, सी डी अथवा पी क्यू या तो ऊर्ध्वाधर है या क्षैतिज। किंतु यदि दो बिंदु ऐसे हों जो ऊर्ध्वाधर या क्षैतिज रेखा अथवा उनके समांतर रेखा पर न हो, यानी ऐसा रेखा अंतराल हो जो न तो ऊर्ध्वाधर हो न ही क्षैतिज, तो उनके बीच की दूरी कैसे ज्ञात करेंगे? आइए एक उदाहरण देखें। उदाहरण चार, बिंदुओं ए यानी एक दो और बिंदु बी यानी चार छह के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। हल, बिंदु ए से एक्स अक्ष के समांतर रेखा खींचिए। इसी तरह बिंदु बी से वाई अक्ष के समांतर रेखा खींचिए। ये दोनों रेखाएँ बिंदु सी पर प्रतिच्छेद करती हैं। दूरी ए सी बराबर चार ऋण एक यानी तीन इकाई और दूरी बी सी बराबर छह ऋण दो यानी चार इकाई। त्रिभुज ए बी सी में बौधायन पाइथागोरस प्रमेय से हमें मिलेगा ए बी का वर्ग बराबर ए सी का वर्ग धन बी सी का वर्ग। ये होगा तीन का वर्ग धन चार का वर्ग बराबर नौ धन सोलह बराबर पच्चीस। दूरी ए बी बराबर पाँच इकाई। व्यापक परिस्थिति में दूरी। निर्देशांक समतल में किन्हीं भी दो बिंदुओं के बीच की दूरी ज्ञात करने के लिए हमें ऐसा तरीका चाहिए जो हर तरह की दूरियों पर लागू हो। हम Q और P के बीच की दूरी निकालेंगे। मान लीजिए बिंदु P के निर्देशांक x1, y1 और Q के निर्देशांक x2, y2 हैं। समकोण त्रिभुज PRQ में दूरी PR बराबर x2 ऋण x1, दूरी QR बराबर y2 ऋण y1। समकोण त्रिभुज PRQ में बौधायन पाइथागोरस प्रमेय से PQ का वर्ग बराबर PR का वर्ग धन QR का वर्ग बराबर x2 ऋण x1 पूरे का वर्ग धन y2 ऋण y1 पूरे का वर्ग। PQ बराबर वर्गमूल के अंदर x2 ऋण x1 पूरे का वर्ग धन y2 ऋण y1 पूरे का वर्ग।
चूंकि x1 ऋण x2 पूरे का वर्ग और x2 ऋण x1 पूरे का वर्ग बराबर हैं, इसलिए हम बिंदु P से बिंदु Q की दूरी ज्ञात करें या बिंदु Q से बिंदु P की दूरी ज्ञात करें, परिणाम में अंतर नहीं पड़ेगा। अर्थात दूरी PQ बराबर दूरी QP। यह निर्देशांक समतल पर किन्हीं भी दो बिंदुओं के बीच की दूरी पता करने के लिए उपयोग किया जा सकता है। उदाहरण पाँच, बिंदुओं P यानी दो ऋण तीन और बिंदु Q पाँच ऋण सात के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। हल, यहाँ x1 बराबर दो, y1 बराबर ऋण तीन, x2 बराबर पाँच, y2 बराबर ऋण सात है। चूंकि PQ बराबर वर्गमूल के अंदर x2 ऋण x1 पूरे का वर्ग धन y2 ऋण y1 पूरे का वर्ग, यहाँ हम मान रखें तो हमें मिलेगा वर्गमूल के अंदर पाँच ऋण दो पूरे का वर्ग धन ऋण सात ऋण ऋण तीन पूरे का वर्ग। इसे हल करने पर हमें मिलेगा वर्गमूल के अंदर तीन का वर्ग धन ऋण चार का वर्ग, ये बराबर वर्गमूल के अंदर नौ धन सोलह बराबर वर्गमूल पच्चीस, इसलिए PQ बराबर पाँच इकाई। उदाहरण छः, y अक्ष पर एक ऐसा बिंदु ज्ञात कीजिए जो बिंदुओं A यानी छः पाँच और B यानी ऋण चार तीन से समदूरस्थ हो। हल, आप जानते हैं कि y अक्ष पर स्थित कोई भी बिंदु शून्य y के रूप का होता है। अतः मान लीजिए कि बिंदु P शून्य y बिंदुओं A और B से समदूरस्थ है, तब PA बराबर PB। PA बराबर हम लिखेंगे छः ऋण शून्य पूरे का वर्ग धन पाँच ऋण y पूरे का वर्ग बराबर PB के लिए लिखेंगे ऋण चार ऋण शून्य पूरे का वर्ग धन तीन ऋण y पूरे का वर्ग। हल करने पर हमें मिलेगा छत्तीस धन पच्चीस धन y वर्ग ऋण दस वाई बराबर सोलह धन नौ धन y वर्ग ऋण छः वाई। इसलिए चार वाई बराबर छत्तीस और y बराबर नौ। अतः अभिष्ट बिंदु शून्य नौ है।